Jammu Kashmir के विकास पर अब आते हैं सर। अनुच्छेद 370 हटने से, 35 से हटने से क्या बदला है? इतना इन्वेस्टमेंट आएगा, लोग आएंगे, जमीन खरीद पाएंगे, क्या कुछ बदला है वाकई Jammu Kashmir के लिए? क्योंकि जो जितने नेता हैं जो जो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स करते हैं या 370 की पॉलिटिक्स करते हैं, उनका कहना है कि हम लोगों को बंदी बना दिया, जो हमारा था वो भी हमसे छीन लिया। कैसे लोग माने कि आप बतौर एलजी वहां पर गए, कुछ तस्वीर बदली क्या, प्रमाण क्या है उसका?
मुझे लगता है कि मुझे यहाँ प्रमाण देने की ज़रूरत नहीं है। आपसे मैं आग्रह करूँगा कि वहाँ आके सामान्य आदमी से, आवाम से प्रमाण लीजिए। कुछ लोगों के लिए Jammu Kashmir बदलेगा, ये मंशा कभी भारत सरकार की नहीं थी। वहाँ की आवाम के लिए Jammu Kashmir बदलेगा, ये मंशा थी और उसको काफ़ी हद तक दो दो कोविड की वेव के बाद भी करने में हम सफल रहे हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ क्या जम्मू में AIIMS का काम काफ़ी आगे बढ़ गया है। पहला बैच वहाँ के विद्यार्थी ऋषिकेश में पढ़ रहे हैं, इस साल जम्मू आकर के पढ़ेंगे। श्रीनगर का AIIMS टेंडर हो गए हैं, उसका काम प्रारंभ होने जा रहा है। साथ साथ नए मेडिकल कॉलेज Jammu Kashmir में स्थापित हो गए हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि ऐसे हाईवे बन रहे हैं जहां जो Jammu Kashmir के लोगों ने देखा नहीं था। दो दो टनल अभी कुछ चंद दिनों पहले, चाहे वो जेडमोर टनल हो या बनिहाल वाली टनल हो, इनका काम पूरा हो गया। और मैं आपको थोड़ा अगर Jammu Kashmir की तस्वीर प्रस्तुत करूं तो आपको और देश को ज़्यादा समझ में आएगा कि Jammu Kashmir की कुल आबादी एक करोड़ तीस लाख है और इस साल जो बजट पार्लियामेंट ने पारित किया है वो मोटे तौर पर एक लाख दस हज़ार करोड़ का, एक लाख आठ हज़ार करोड़, उसके पहले एक लाख करोड़, उसके पहले नब्बे हज़ार करोड़। अगर पीछे आप जाएंगी, मैं आपको इस यूपी बिहार का उदाहरण देता हूँ। यूपी का बजट पाँच लाख करोड़, यूपी की आबादी मोटे तौर पर तेईस करोड़, बिहार का बजट तीन लाख करोड़, आबादी बारह तेरह करोड़। तो इन राज्यों से अगर आप तुलना करेंगी, बाकी और राज्यों का भी नाम मैं ले सकता हूं, तो Jammu Kashmir में बाकी राज्यों की तुलना में पाँच गुना सात गुना बजट मिल रहा था और आज से नहीं मिल रहा था, बहुत लंबे समय से मिल रहा था। लेकिन दूसरी तस्वीर मैं देखता हूं, बिहार में सरकारी कर्मचारी चार लाख, Jammu Kashmir में सरकारी कर्मचारी चार लाख से ज़्यादा और एक लाख के आसपास डेली वेजर्स। अब मैं तीसरी बात आपको बताता हूं। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना जब देश में वाजपेयी जी की सरकार ने शुरू की तो अब ग्रामीण सड़कों के मामले में देश के बाकी राज्यों में काम पूरा हो गया है, ग्रामीण सभी गांव सड़क से जुड़ गए हैं। अभी 970 गांव Jammu Kashmir के हैं जो सड़क से नहीं जुड़े हैं, उनको हम जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। हमने टारगेट बनाया है, योजना बनाई कि नहीं हम जोड़ देंगे। अगर बिजली की बात मैं करूं तो मैं कहना चाहता हूं कि पिछले छः सात वर्षों में इस देश में बिजली के पावर सेक्टर में बड़ा भारी रिफॉर्म हुआ है, बड़ा काम हुआ है। हमारे गांव में भी अब बाईस घंटे बिजली रहती है। आप जिस गांव की नैनीजोर की रहने वाली हैं वहां भी अब आप पता करेंगे तो वहां भी बाईस घंटे बिजली मिलती है। लेकिन जम्मू और श्रीनगर में भी बिजली बाईस घंटे मिलेगी इसकी गारंटी सत्तर साल में नहीं हो पाई थी।